वीडियो पे क्लिक किया है, इसका मतलब आप भी कोई व्हीकल खरीदना चाहते हैं, आपके बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं या आपका कोई ना कोई छोटा बिजनेस आप स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आज की डेट में कई सारे ऑप्शन आपके सामने हैं। मारुति का कैरी हो या फिर टाटा का एस हो, जिसे हम छोटा हाथी भी कहते हैं। लेकिन आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं महिंद्रा के supro profit truck maxi के बारे में। अब महिंद्रा ने नाम में ही प्रॉफिट दिया है, तो मुझे भी लगता है कि आपको इस व्हीकल को परचेस करके प्रॉफिट मिल भी सकता है। ऐसा क्यों कह रहा हूँ, जैसे जैसे हम आगे इस वीडियो में बात करेंगे आपको पता लगेगा। और मेरी उम्मीद यही है और मेरा दावा है कि अगर आपको व्हीकल परचेस करना है और आप जानना चाहते हैं कि महिंद्रा के supro के बारे में, तो इसके बाद कोई भी आपको वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसी वीडियो में मैं सब कुछ आम और साधारण भाषा में क्लियर करने वाला हूँ। अब आते हैं, सबसे पहले होता है कोई भी व्हीकल में ज़रूरी हिस्सा, बहुत कीमती हिस्सा होता है उसका इंजन। सबसे पहले बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। महिंद्रा के इस supro profit truck में आता है ड्यूअल सिलेंडर इंजन, जिसमें नई टेक्नोलॉजी है, डायरेक्ट इंजेक्शन सिस्टम दिया है, जो कि 909 सीसी का है। इसमें आपको देखने को मिलती है 47 एचपी की हाई पावर। उसी के साथ इसमें आपको देखने को मिलता है 100 न्यूटन मीटर का हाई टॉर्क। अब ग्राउंड क्लियरेंस भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हम दूर दरार एरिया में जाते हैं, अंधेरे में कभी भी नीचे पत्थर आता है, कभी स्पीड ब्रेकर होता है, ऐसे अलग अलग रीजंस होते हैं। इसके लिए हमें ग्राउंड क्लियरेंस बहुत बढ़िया चाहिए होता है। तो इसमें आपको बढ़िया ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है, वो भी 196 mm का, जो कि काफ़ी अच्छा माना जाता है। अब बात करते हैं जो ज़रूरी है, इस गाड़ी की वेट या वजन लेके जाने की क्षमता। इस गाड़ी में पेलोड कैपेसिटी दी है 1050 केजी, मतलब आप इस गाड़ी में 1050 केजी वेट तो आराम से लेके जा सकते हैं। अब हमें पता है जितने भी ड्राइवर भाई है या जितने भी गाड़ी चलाते हैं उनको पता है कि भाई कंपनी हज़ार बोलती है तो हम उसमें कितना वेट डालते हैं। और एक बात दोस्तों, इसमें व्हीकल की पेलोड कैपेसिटी 1050 है, तो 1050 का वेट लेके जाने के लिए गाड़ी भी तो दमदार चाहिए ना, तो बिल्कुल दमदार है, क्योंकि इसमें आपको 2150 केजी का ग्रोस व्हीकल वेट मिलता है। अब बात करते हैं सबसे ज़रूरी बात पर, जो कि हमारे सीधे जेब पे असर करती है, वो है इसका माइलेज। आपको इसमें कंपनी देती है 21.94 के एम पी एल का माइलेज। लगभग बात करें तो कंपनी आपको इसमें 22 का माइलेज देती है, लेकिन हम बात करते हैं कि जितना कोई भी कंपनी बताती है उतना माइलेज मिलता नहीं है, क्योंकि उसके बहुत सारे रीजंस होते हैं, वो किसी और वीडियो में हम डिस्कस करेंगे।
तो अगर कंपनी 22 का क्लेम करती है और हमें 19 से 20 भी मिलता है तो मुझे लगता है इस मिनी ट्रक सेगमेंट में काफ़ी अच्छा माइलेज होगा ये। अब आपको क्या लगता है वो आप कमेंट करके बताना। अब बात करते हैं, अगर ये 1050 केजी का हैवी लोड लेके जा सकता है तो ब्रेक भी बहुत मजबूत चाहिए, क्योंकि जितना वेट है उतना अच्छा ब्रेक भी होना चाहिए। तो इसमें देखने को मिलता है आपको वैक्यूम असिस्टेड हाइड्रोलिक ब्रेक, जो कि काफ़ी अच्छा माना जाता है। आगे की तरफ डिस्क ब्रेक और पीछे की तरफ ड्रम ब्रेक। अब बात करते हैं दोस्तों इसके अलग अलग वेरिएंट के बारे में। इसमें आता है एल एक्स साधारण वेरिएंट, we x जो कि मीडियम वेरिएंट होता है, और जेड एक्स जो कि हाई एंड वेरिएंट होता है। तो जेड एक्स में आपको इसमें देखने को मिलता है एसी, एयर कंडीशन आपको इस व्हीकल में देखने को मिलता है, जो कि गर्मी के टाइम पे काफ़ी अच्छा है। अब कभी-कभी इतना सारा मेहनत कर रहे हैं, इतना सारा पैसा कमा रहे हैं, तो कभी-कभी लगता है कि यार इसमें एसी देना चाहिए था। तो महिंद्रा ने ये काम बहुत अच्छा किया है, आपको इसके हाई एंड मॉडल में एसी भी देखने को मिलेगा। अब लास्ट में बात करते हैं जिसकी आप सब्री से इंतज़ार कर रहे हो, इसके प्राइस के बारे में। देखिए दोस्तों, इसका वैसे एक शोरूम प्राइस है छः लाख अस्सी हज़ार से स्टार्ट होता है, जो कि साढ़े सात लाख तक पहुंचता है। लेकिन मुझे लगता है आपको आपका जो वेरिएंट है उस हिसाब से प्राइस जानने के लिए आपके नज़दीकी डीलर के पास जाना पड़ेगा और आपको जो कुछ एक्सेसरीज चाहिए उस हिसाब से आपका प्राइस बनेगा, उस हिसाब से आपको डिस्काउंट भी दिया जाएगा। तो महिंद्रा का जो भी एथोराइज डीलर है आपके नज़दीक में, आप वहां जाके इसके प्राइस पता कर सकते हैं। अगर आपको प्राइस पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके वो टाइप करके बता सकते हैं, ताकि आप जैसे बहुत सारे लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें भी पता चले कि ऑन रोड प्राइस क्या है इस mahindra supro profit truck का। अब उम्मीद है दोस्तों आज का यह वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगने पर वीडियो को लाइक कीजिए। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम इसी तरह के ढेर सारे हेल्पफुल वीडियो लाते रहते हैं। बहुत ही जल्द मिलते हैं किसी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।